नमस्कार, मैं हूं Kamal Shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत हमारे चैनल में और सूर्य के गोचर फल के इस एपिसोड में। 14 June 2020 की रात्रि को सूर्य अपनी राशि परिवर्तन करके मिथुन राशि में चले जाएंगे। इसका फल क्या होगा, ये इसी का वर्णन करने के लिए इसी उद्देश्य से यह एपिसोड बना रहा हूं। वैदिक ज्योतिष में वर्णित नवग्रहों में सूर्य ग्रह को राजा की उपाधि दी गई है। सूर्य अग्नि तत्व और लाल वर्ण वाला ग्रह है। यह पूर्व दिशा का स्वामी है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य को Singh राशि का स्वामी माना जाता है। इसके अलावा सूर्य को आत्मा और पिता का कारक भी माना गया है। तेज और पराक्रम के प्रतीक सूर्य ग्रह को विशेष रूप से जीवन में मान सम्मान और आपके कैरियर में, सरकारी सेवाओं में जो भी काम करने वाले हैं उनका कारक माना जाता है। यदि सूर्य की स्थिति शुभ होती है तो इससे उन्हें राजनीतिक जीवन में सफलता प्राप्त होने की संभावना काफी बढ़ जाती है और यही सूर्य अशुभ होने पर मान सम्मान में कमी, परिवार में और पिता के साथ में मतभेद और आंखों से जुड़ी कोई न कोई समस्या उत्पन्न होने की संभावना देता है। सूर्य का गोचर मिथुन राशि में होने जा रहा है, अतः इसका प्रभाव सभी बारह राशि के जातकों पर होगा। आपकी राशि से जिस भाव में गोचर में सूर्य की स्थिति होगी उसके अनुसार ही आपको अच्छे या बुरे फल प्राप्त होंगे। सभी नौ ग्रहों का केंद्र सूर्य को ही माना जाता है, अतः सूर्य का प्रभाव बहुत ज्यादा महत्व रखता है। सूर्यदेव 14 June 2020 की रात्रि को ग्यारह बज के बावन मिनट पर मिथुन राशि में गोचरवश प्रवेश कर जाएंगे और 16 जुलाई 2020 की मॉर्निंग सुबह 10 बजे तक इसी राशि में गतिशील रहेंगे। तो आइए जानते हैं आपकी राशि को क्या मिलने वाला है सूर्य के इस गोचर से। मेष राशि, सूर्य के मिथुन राशि में गोचर के दौरान ये आपकी राशि से थर्ड हाउस में विराजमान होंगे, या ये बोल सकते हैं तीसरे भाव में, पराक्रम भाव में प्रवेश करेंगे। इससे निर्णय लेने की क्षमता में वृद्धि होगी और आपका आत्मबल, आपका कॉन्फिडेंस मजबूत होगा, लेकिन स्वभाव में उग्रता भी आ सकती है। परिवार में पिता के साथ वैचारिक मतभेद की संभावना भी बन रही है। छोटे भाई बहनों के स्वास्थ्य संबंधित कोई समस्याएं आ सकती है। इस समय जीवन में किसी ऐसे शख्स का आगमन हो सकता है, आपके लाइफ में एंट्री हो सकती है जिसके साथ में भविष्य में कोई रिश्ता जुड़ जाए। प्रेम प्रसंगों में मधुरता आएगी और पार्टनर के साथ में खुशनुमा या ये बोल सकते हैं क्वालिटी टाइम व्यतीत करेंगे। सूर्य ग्रह के विपरीत प्रभावों से बचने के लिए आपको अपने पितरों की पूजा उपासना करनी चाहिए।
आइए अब बात करते हैं Vrashabh राशि की। इस गोचर के दौरान सूर्य आपकी राशि से सेकंड हाउस में प्रवेश करेंगे। आर्थिक रूप से आपको लाभ, आमदनी होने की संभावना है। आय के अन्य रिसोर्सेज डेवलप हो सकते हैं। जो आपकी प्रॉपर्टी बहुत समय से किराए पे नहीं चढ़ी है, आमदनी नहीं हो रही है, वह प्रॉपर्टी भी किराए पर चढ़ सकती है। अहम में, ईगो में वृद्धि हो सकती है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से यह गोचर कमजोर साबित हो सकता है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान आपको रखना पड़ेगा। फैमिली लाइफ में, ये पारिवारिक जीवन में सूर्य के प्रभाव से परिवार में वाद विवाद की स्थिति उत्पन्न हो सकती है और अगर कहीं पैसा फंसा हुआ है, कहीं पैसा रुका हुआ है, तो मिलने के योग भी बनेंगे। हालांकि इस बीच आपकी वाणी में, आपके बोलने के स्टाइल में रूखापन आ सकता है, कठोरता का भाव आ सकता है, उससे आपको बचना है। आइए बात करते हैं मिथुन राशि की। सूर्य का गोचर आपकी राशि में ही हो रहा है और आपकी राशि में ही सूर्य, बुध और राहु के साथ में युति भी करेंगे। आपकी राशि में ही 21 जून को सूर्य ग्रहण भी लगने वाला है। सूर्य के गोचर से आपके स्वभाव में क्रोध और आक्रामकता, एग्रेसिवनेस आ सकती है। लव लाइफ में या वैवाहिक जीवन में आपके स्वभाव का नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। आपके पार्टनर के साथ में लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, हेल्थ में स्थिति खराब हो सकती है, बुखार, सिर दर्द की समस्या से आप पीड़ित हो सकते हैं। फैमिली लाइफ में भाई बहन का आपको भरपूर सहयोग मिलेगा, ये बात यहाँ पर पक्की है। और सूर्य का गोचर आपको बहुत ज़्यादा शुभ फलदायी नहीं है, इसका मतलब ये बोल सकता हूँ मिक्स रिजल्ट आपको मिलेंगे। लेकिन नेगेटिव प्रभावों से बचने के लिए आप हर रविवार को गुड़ का दान करें, गेहूं का दान करें या तांबा का दान करें और सूर्य को अर्घ आप नियमित देते रहें। आइए अब बात करते हैं Kark राशि की। सूर्य का गोचर आपकी राशि से ट्वेल्थ हाउस में होने जा रहा है। इस समय देश में या विदेश में यात्रा के योग बन रहे हैं, आपके खर्चे बढ़ जाएंगे और इस समय आप अपने शत्रुओं पर हावी हो जाएंगे, उन पर विजय प्राप्त करेंगे। नौकरी में ट्रांसफर के भी योग बन रहे हैं। यदि आप कोर्ट कचहरी में कोई मामला चल रहा है आपका, तो उसमें फैसला आपके पक्ष में आ सकता है या आपका पलड़ा भारी हो सकता है, मगर आपको आर्थिक रूप से बहुत नुकसान पहुंच सकता है। अपने हेल्थ को लेकर के विशेष सावधानी बरतने की आवश्यकता पड़ सकती है। जो भी बिजनेसमैन है उनको फॉरेन रिसोर्सेज से या उसमें इन्वेस्टमेंट करने से, विदेशी सामान खरीद करके बेचने से भारी प्रॉफिट गेन हो सकता है, भारी प्रॉफिट उनको मिल सकता है। और विशेष लाभ के लिए, बहुत ज़्यादा हाई प्रॉफिट के लिए शिवजी की आराधना करना या उन्हें गेहूं अर्पित करना आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा।
आइए बात करें Singh राशि की। Singh राशि वालों के लिए यह सूर्य बहुत ही ज्यादा शुभ परिणाम देने वाला है। यह आपकी राशि से गेन हाउस में, राशि से इलेवेंथ हाउस में गोचरवश प्रवेश करने वाला है। इस अवधि में आपकी इनकम बहुत ज्यादा बढ़ेगी, आप किसी तरह की अचीवमेंट प्राप्त कर सकते हैं। हालांकि आपके अंदर थोड़ा अभिमान बढ़ सकता है, लेकिन समाज में आपका मान सम्मान बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। और इसी टाइम पीरियड के दौरान आपके समाज में, आपके सर्कल में, आपके फ्रेंड सर्कल में, आपके मान सम्मान में, आपके नेम फेम में, आपकी गुडविल में भारी वृद्धि होगी। ऑफिस की बात करूं तो इस समय स्टाफ के साथ में आपके अच्छे रिलेशन स्थापित हो सकते हैं। गवर्नमेंट की किसी प्लानिंग से, कोई न कोई योजना से भी आपको लाभ प्राप्त हो सकता है, अचानक से लाभ प्राप्त हो सकता है। लव लाइफ में आपके लिए समस्याएं उत्पन्न होने वाली है। अपने पार्टनर पर किसी भी प्रकार का प्रेशर नहीं बनाएं। वैवाहिक जीवन में भी सुख शांति बरकरार रखने के लिए मधुर संबंध बनाए रखना होगा। आपको अपने आवाज को, अपने स्टाइल को सॉफ्ट करना पड़ेगा। अपने बच्चों के स्वभाव में रूखापन, जिद्दीपन देखने को मिल सकता है या संतान की तरफ से आप परेशान हो सकते हैं। आइए बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में सूर्य का गोचर बहुत ही ज्यादा अनुकूल रहेगा, पॉजिटिव रहेगा, क्योंकि टेंथ हाउस में सूर्य को दिग्बली बोला जाता है। राशि से टेंथ हाउस में या आपकी जन्म कुंडली से टेंथ हाउस में यदि सूर्य है, मंगल है, शनि है, इस सिचुएशन को ग्रहों में या योगों में कुलदीपक योग बोला जाता है। खास तौर से कैरियर में, आपके कामकाज में, रोजमर्रा के व्यवसाय में, बिजनेस में आपको अच्छे रिजल्ट मिलने की संभावना है। इस गोचर काल के दौरान सूर्य ग्रह आपको मान और सम्मान दिलवाएंगे। आपकी मेहनत की भी इंपॉर्टेंस बढ़ेगी, अर्थात मेहनत की सराहना होगी। इस दौरान बिजनेस के फैलाव के लिए आपको कोई फॉरेन रिसोर्सेज से लाभ प्राप्त हो सकता है, सपोर्ट मिल सकता है। यदि आप अपने कामकाज में, अपनी नौकरी में, अपनी जॉब में कोई दिक्कत का सामना कर रहे हैं तो वे समस्याएं भी दूर होने वाली है। अपने फैमिली में किसी बात को लेकर के अशांति उत्पन्न हो सकती है, अशांति वाली सिचुएशन आ सकती है। आपके पेरेंट्स की सेहत भी आपको चिंता करवाएगी। स्टूडेंट्स को सूर्य के इस गोचर से विशेष लाभ मिलने वाला है और यदि आप बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, यदि आप डेडिकेटेड हैं उसमें, तो उसका फल आपको बहुत शानदार मिलने वाला है। आइए बात करें तुला राशि की। सूर्य आपकी राशि से भाग्य भाव में नाइन्थ हाउस में गोचर वश प्रवेश करने वाले हैं। इससे आपके भाग्य में वृद्धि होगी। इस दौरान आपको आर्थिक स्तर पर फाइनेंशियली बहुत बड़े फायदे मिल सकते हैं, बहुत बड़ा मौका मिल सकता है। संभव है कि इस गोचर काल में आपकी आय में भी बढ़ोतरी हो जाए, आय में भी वृद्धि हो जाए और इसके अलावा किसी अनजान रिसोर्सेज से भी लाभ की संभावना बन सकती है।
सोशल एक्टिविटीज में आप बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेंगे। आपकी मानसिक स्थिति, मानसिक शक्ति प्रबल हो जाएगी। आपके द्वारा लिए गए कोई भी डिसीजन बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल साबित होंगे। और इसी दौरान आपको नौकरी में भी या ट्रांसफ़र हो सकता है या फिर प्रमोशन हो सकता है और या डिपार्टमेंट आपका चेंज हो सकता है, लेकिन वो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर होगा। इस समय आपका ध्यान, आपका इंटरेस्ट स्पिरिचुअल लाइन की तरफ, आध्यात्मिक कार्यों की तरफ ज़्यादा रहेगा। सरकारी कर्मचारी जो गवर्नमेंट जॉब में है, गवर्नमेंट सर्विस में है, तो गवर्नमेंट की तरफ से कोई खास रिजल्ट आपको मिल सकता है, कोई खास गिफ्ट मिल सकता है, चाहे वो इंक्रीमेंट हो सकता है, चाहे वो कोई एरियर हो सकता है, चाहे कोई और ढंग से आपको सपोर्ट मिल सकता है, यह गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगा जरूर। भाई बहनों के साथ में जो पेरेंटल प्रॉपर्टी, इसको लेकर के कोई विवाद हो सकता है और इस विवाद के लिए सूर्य सूर्य के नेगेटिव इंपैक्ट को कंट्रोल करने के लिए आपको रोजाना जब सूर्य उदय होता है तब तांबे के पात्र में जल भर करके, थोड़ा सा कुमकुम डाल करके, थोड़ा सा गुड़ डाल करके सूर्य को अर्घ्य देना चाहिए। बहुत छोटा सा मंत्र है, ओम घृणी सूर्याय नमः, और या फिर गायत्री मंत्र यदि आपको आता है तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। आइए बात करें वृश्चिक राशि की। सूर्य का गोचर आपकी राशि से एट्थ हाउस में होने वाला है और वृश्चिक राशि वालों को इस दौरान थोड़ी सावधानी बरतने की आवश्यकता होगी, स्पेशली हेल्थ को लेकर के, फाइनेंशियल लॉस के या फाइनेंशियल कोई न कोई सेक्रीफाइस के, फाइनेंशियली हैरेस होने के या पैसा फंस जाने के भी योग बन रहे हैं, इसलिए इस पर थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। बहुत मेहनत से आप पैसा कमाते हैं, वो पैसा थोड़ी सी लापरवाही से, छोटी सी लापरवाही से कहीं फंस नहीं जाए, इसका आपने ध्यान देना है। और यदि कोई इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं और बहुत बड़ा ह्यूज इन्वेस्टमेंट है तो आपको रुकना चाहिए, आपको वापस रीथिंक करना चाहिए और वापस अपने पेरेंट्स से, अपने फ्रेंड सर्कल से या जो भी समझदार लोग हैं उनसे राय लेनी चाहिए। हर किसी से राय लेने की मैं सलाह नहीं देना चाहता हूं। ठीक, आप जितने लोगों को बात करेंगे वो अपनी अपनी टांग आपके मामले में लगाएंगे, अपनी अपनी टांग घुसेड़ेंगे, वो काम आपको नहीं करना है। जो वास्तव में समझदार है, लीजेंड है, थिंकर है या जिनका इस टाइप का काम है, वो आपको सही राय देने वाले लोग हैं, उनसे जरूर सलाह मशवरा करना चाहिए। वर्तमान परिस्थितियों को लेकर के भी आपका मन बेचैन रहेगा, मेंटल स्ट्रेस आपके ऊपर हावी हो सकता है, वो हावी होने नहीं देना है। हेल्थ के दृष्टिकोण से सूर्य का यह गोचर अच्छा नहीं है। कामकाज के सिलसिले में आपको ट्रैवल करना पड़ सकता है, जो कि अच्छा रहेगा, जो कि प्रॉफिटेबल होगा। आपको कामकाज में, अपने जॉब में उतार चढ़ाव की स्थिति का सामना करना पड़ेगा, लेकिन यदि निरंतर आप एफर्ट करते रहे, कंटिन्यूस एफर्ट करते रहे, तो आप अपने एम को, अपने टारगेट को पाने में सक्सेसफुल रहेंगे।
आइए बात करें धनु राशि की। तो धनु राशि वाले जातकों को सूर्य आपकी राशि से सेवंथ हाउस में प्रवेश करने वाला है। यह गोचर आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं है, शुभ परिणाम नहीं मिलने वाले हैं। इस अवधि में सूर्य आपके विवाह भाव में प्रवेश करेंगे, जिसके कारण आपके फैमिली प्रॉब्लम्स, आपके जो दाम्पत्य सुख है उसमें नेगेटिव इंपैक्ट पड़ेगा। जीवन साथी से मनमुटाव होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा है, लेकिन बिजनेस वाइज जो स्थिति है, जो सिचुएशन है, वो फिर भी आपके अनुकूल रहेगी। सामाजिक रूप से यह समय लाभदायक रहेगा और कार्य क्षेत्र में आपको उच्च अधिकारियों से लाभ भी मिल सकता है। सरकारी क्षेत्र में आप काम करते हैं या गवर्नमेंट सर्विस में हैं तो कोई सरकारी लाभ आपको मिल सकता है। लव लाइफ में मुसीबतें देखने को मिलेंगी और बिजनेस में आपको अचानक ही लाभ की प्राप्ति हो सकती है। तो आपके लिए ये जो गोचर है वो बहुत ज़्यादा नेगेटिव नहीं है, लेकिन मिक्स रिजल्ट जरूर आपको मिलेगा। आइए बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से सिक्स्थ हाउस में गोचर सूर्य का प्रवेश होगा, जो कि बहुत ज़्यादा बेटर रहेगा। राशि से थर्ड, राशि से सिक्स्थ, राशि से इलेवेंथ सूर्य हमेशा प्रॉफिटेबल रहता है, हमेशा बेस्ट रिजल्ट देता है। आपको इस टाइम पीरियड में बहुत ही पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने वाले हैं। गवर्नमेंट सेक्टर में यदि आपका कोई कामकाज है, गवर्नमेंट सप्लाई करते हैं, गवर्नमेंट से रिलेटेड आप कोई कामकाज करते हैं, उनके प्रोजेक्ट हैंडल करते हैं, तो उसके बहुत अच्छे परिणाम आपको मिल सकते हैं। इस समय काल में आप अपने एनिमीज को, शत्रुओं को भी मात देने में सफल हो जाएंगे, उन पर हावी हो जाएंगे। यदि कोर्ट कचहरी में कोई भी केस चल रहा है तो कोई डरने की आवश्यकता नहीं है। आप खुद को पहले से ज़्यादा एनर्जेटिक महसूस करेंगे। यह समय आपके पिछले कर्जों से भी छुटकारा दिला सकता है। थोड़ा सा अच्छे ढंग से स्ट्रेटेजी लेने की जरूरत है तो आप बहुत अच्छे ढंग से कर्जों को मैनेज कर सकते हैं। एक नई शुरुआत करने में आप सक्षम रहेंगे, ये बात याद रखिएगा। किसी विशेष शारीरिक समस्या से या फिर बीमारी से ग्रस्त हो सकते हैं। हो सकता है कोई चोट लग सकती है, कोई दुर्घटना हो सकती है, साइटिका की कोई प्रॉब्लम हो सकती है, या ये लिगामेंट की कोई प्रॉब्लम हो सकती है, नस पर नस चढ़ने वाली जो प्रॉब्लम होती है वो हो सकती है, उससे परेशान जरूर हो सकते हैं। लेकिन अपने कामकाज में आप खुद को साबित करने के लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता आपको पड़ेगी, लेकिन आप अपने आप को प्रूव कर लेंगे, ये बात की गारंटी है। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। सूर्य के मिथुन राशि में गोचर के दौरान ये आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में आ जाएंगे।
अर्थात राशि से फिफ्थ हाउस में सूर्य प्रवेश करने वाले हैं। तो ऐसी सिचुएशन में बच्चों के स्वास्थ्य से आप स्ट्रेस रह सकते हैं, चिंतित रह सकते हैं। अपनी खुद की हेल्थ का भी आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और फिफ्थ हाउस से फ्रेंडशिप या लव लाइफ भी देखी जाती है, तो लव लाइफ में आप दोनों के बीच में कोई तीसरा आ सकता है, कोई तीसरे के कारण आपस में लड़ाई झगड़ा हो सकता है, वहम की स्थिति आ सकती है, ये आपने ध्यान रखना पड़ेगा। अपने अहंकार को काबू में रखना पड़ेगा। शादीशुदा लोगों को जीवन साथी से खुशी और लाभ मिल सकता है। नौकरी पेशा जो भी लोग हैं वो इस दौरान किसी नई जगह पर या कई नए डिपार्टमेंट में ज्वाइन कर सकते हैं, उनका ट्रांसफर भी हो सकता है। लव लाइफ में परिस्थितियां आपके विपरीत नजर आ सकती है। इस दौरान अपने पार्टनर के साथ में किसी बात को लेकर के कहासुनी हो सकती है, इसलिए अपनी भावनाओं को संभाल करके रखें। हेल्थ के अलावा सूर्य का गोचर यह बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, शुभ है। आइए बात करें मीन राशि की। सूर्य का यह गोचर आपकी राशि से फोर्थ हाउस में होने वाला है, तो अपने परिवार में या पारिवारिक सदस्यों के बीच किसी बात को लेकर के मतभेद की स्थिति हो सकती है, डिफरेंसेस ओपन हो सकते हैं, जिससे स्ट्रेस का माहौल डेवलप हो जाएगा। अर्थात पारिवारिक जीवन में शांति के अलावा बाकी सारी चीज़ें हो जाएंगी, लेकिन आपको समाज में मान सम्मान और पेरेंटल प्रॉपर्टी में वृद्धि होने का योग है। गवर्नमेंट सेक्टर से भी अच्छे लाभ की उम्मीद आप कर सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को अच्छा इंक्रीमेंट और प्रमोशन मिलने की बहुत ज़्यादा संभावना है। हालांकि पेरेंट्स की सेहत का ध्यान रखने की आपको आवश्यकता पड़ेगी। अपने कामकाज में अपनी मेहनत के बलबूते आप टारगेट को अचीव करने में सक्सेसफुल रहेंगे। लिहाजा कैरियर के दृष्टिकोण से आपके लिए सूर्य का ये गोचर फलदायी साबित होगा, अर्थात बेटरमेंट आपको देखने को मिलेगा। आपकी डिसीजन पावर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आएगी और आपकी लाइफ में आप खुद को बहुत ज़्यादा सक्षम, बहुत ज़्यादा मजबूत बना पाने में कामयाब हो जाएंगे। और आपका लाइफ पार्टनर भी यदि नौकरी पेशा है तो उन्हें बहुत बड़ा गेन, बहुत बड़ा अचीवमेंट प्राप्त होने वाला है। तो 12 राशियां, 12 राशियों में से सारी राशियों को पॉजिटिव फल नहीं मिलता है, बहुत सी राशियों को नेगेटिव इंपैक्ट भी मिलता है और बहुत सी राशियों को मिक्स रिजल्ट भी मिलते हैं। ऐसी सिचुएशन में आप सूर्य दोष निवारण के क्या उपाय कर सकते हैं, और स्पेशली सूर्य उस राशि में आ रहा है जिस राशि में सूर्य ग्रहण होने वाला है, और ये ग्रहण बहुत ज़्यादा सेंसिटिव है हमारे इंडिया के लिए, क्योंकि सूर्य राहु के साथ में आ जाएगा और ऑलरेडी बुध वहां पर स्थित रहेंगे, तो सूर्य और बुध दोनों मिलने से बुधादित्य योग भी होगा और सूर्य और राहु एक साथ में होने से ग्रहण योग भी घटित होगा। सूर्य ग्रहण के इस समय काल में छह ग्रह वक्री रहेंगे, तो इसका बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है। और इसके लिए इस सूर्य ग्रहण का आपकी राशि पर क्या प्रभाव होने वाला है उसका एक अलग एपिसोड है, वो देख करके आप यह जान पाएंगे कि आपको क्या करना चाहिए। और स्पेशली मैंने उनके उपाय भी अलग से एपिसोड में दिए हैं कि हर राशि वाले व्यक्ति को इस सूर्य ग्रहण के लिए क्या उपाय करने हैं।
तो अब बात करते हैं इस एपिसोड की कि सूर्य दोष निवारण के लिए आप क्या कर सकते हैं। तो सबसे पहले द्वादश आदित्य कवच धारण करें, क्योंकि सूर्य ग्रहों का राजा है, सूर्य हमारे लाइफ का सेंटर पॉइंट है और सूर्य की वजह से ही सारी चीज़ें चलायमान है। एक प्रकार से ये बोल सकते हैं पावर जनरेटर सूर्य है। तो सूर्य को यदि आपने साध लिया, सूर्य की पूजा उपासना कर ली, सूर्य के लिए द्वादश आदित्य कवच यदि धारण कर लिया, तो बहुत सारी सिचुएशंस आपके अंडर कंट्रोल हो जाती है। और सूर्य ग्रहण पर हम सदैव कवच का निर्माण करते हैं। जो जो भी विशेष मुहूर्त होते हैं, चाहे वो चंद्र ग्रहण हो, सूर्य ग्रहण हो, या आने वाली समय गुरु पूर्णिमा हो, नवरात्रि हो, गुप्त नवरात्रि भी आने वाली है, उन सारे समय में विशेष मुहूर्त में कवच का निर्माण होता है। तो आप अपनी समस्या के अनुसार, आप अपने ऑब्जेक्ट के अनुसार, आप अपनी कामना पूर्ति के अनुसार ये कवच का निर्माण करवा सकते हैं। और इसके लिए जो भी इंफॉर्मेशन देनी होगी वो आप जोधपुर ऑफिस में फ़ोन करेंगे, वो सारी सूचनाएं आपसे लेंगे, आपने ठीक सारी इन्फॉर्मेशन आपसे मांगेंगे। वो जब इन्फॉर्मेशन आप प्रदान करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए वो कवच बनेगा और आपके ही काम आएगा। इसके अलावा भगवान विष्णु या श्री राम जी की पूजा उपासना करना बेस्ट है। नित्य सूर्य को अर्घ्य देना बहुत ज़्यादा सर्वश्रेष्ठ है, बहुत ज़्यादा उत्तम है। सूर्य ग्रह की शांति के लिए सूर्य के बीज मंत्र ओम राम ह्रीम रोम सह सूर्याय नमः, और या फिर सूर्य का एकाक्षरी बीज मंत्र है ओम घृणी सूर्याय नमः। आप इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। जाप कितना करना चाहिए ये हमेशा पूछा जाता है। जो आपके पास में टाइम है, जितना आपका सामर्थ्य है, जितना आपका इंटरेस्ट है, उतना आपको करना चाहिए, लेकिन कम से कम 24 बार करने का नियम तो पालना ही चाहिए। सूर्य ग्रह से संबंधित वस्तुओं का दान आप रविवार को सूर्य की होरा में, सूर्य के नक्षत्रों जैसे कि कृतिका, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तराषाढ़ा में मॉर्निंग में सूर्योदय से एक घंटे के भीतर करना चाहिए। यह होरा मुहूर्त है। जो होरा मुहूर्त है, सिंपल वे में यदि मैं आपको समझाऊं तो जो वार होता है उसका पहला घंटा सूर्य उदय होने से एक घंटे के भीतर उस ग्रह का ही मुहूर्त होता है। मान लो आपने बुध के दान करने हैं तो बुधवार को जब सूर्य उदय होता है वहां से एक घंटे के भीतर भीतर आप बुध के दान कर सकते हैं। तो सिंपल वे में रविवार को आप सूर्य के जो दान करेंगे वह दान आप सूर्योदय से एक घंटे के भीतर कर सकते हैं, वो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। और दान करने वाली वस्तुएं कौन सी है? गुड़ कर सकते हैं, गेहूं कर सकते हैं, तांबा कर सकते हैं, माणिक्य कर सकते हैं, लाल पुष्प कर सकते हैं, खस कर सकते हैं, मेंसिल कर सकते हैं। इन चीज़ों का आप जो भी अपनी सामर्थ्य के अनुसार दान करना चाहें वो करना चाहिए। और टाइम मैंने बतला दिया है। एक विशेष इंफॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता हूं कि पिछले 21 वर्षों से मंथली मैगजीन का पब्लिकेशन मैं कर रहा हूं, विश्वतंत्र ज्योतिष नाम है। उस मैगजीन को मैंने डिजिटल प्लेटफॉर्म पे ओपन कर दिया है, अर्थात कोई भी व्यक्ति मेरी वेबसाइट पर जा कर के वह मैगजीन पढ़ सकता है, उस मैगजीन को डाउनलोड कर सकता है, उस मैगजीन को अपने जो दैनिक लाइफ है उसमें जैसे यूज़ करना चाहता है वैसे यूज़ कर सकता है। तो वेबसाइट का नाम है W W W dot Kamal Shrimali dot com और उसमें मैगजीन मैनेजमेंट करके आप देखेंगे तो उसमें सारी मैगजीन निकल जाएगी। और जून की मैगजीन थोड़ी सी लेट हो गई है, लेकिन जून की मैगजीन को हमने अपलोड कर दिया है, तो जून की मैगजीन आप पढ़ सकते हैं। और हम आशा करते हैं जुलाई की मैगजीन ऑन टाइम, अर्थात जुलाई माह आरंभ होने से पहले पहले हम उस मैगजीन को भी अपलोड कर देंगे। तो आपको हमेशा ये मैगजीन घर बैठे हुए अपने मोबाइल पे, लैपटॉप पे, टीवी पे आप देख सकते हैं। बस इतना ही। स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें, अपना अपने परिवार का बहुत बहुत ख्याल करें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे। धन्यवाद।